Hello friends, welcome to automation community. इस वीडियो में हम एग्जाम्पल एक देखेंगे जिसमें हम डिफरेंट लॉजिक गेट्स का यूज़ करते हैं। तो शुरू करते हैं। Example four, if switch one is on then motor one will be on. If switch two is on then motor one and motor two will be on. If switch three is on then motor one, motor two and motor three will be on. If switch four is on then motor 1, motor 2, motor 3 and motor 4 will be on. It means जो मोटर वन है वो कब ऑन होगा? वो तब ऑन होगा जब या तो स्विच वन ऑन होगा या स्विच टू या स्विच थ्री या स्विच फोर ऑन होगा। तो जब भी इन चार स्विच में से कोई भी एक स्विच ऑन होगा तब मोटर वन ऑन होगा और मोटर टू तब ऑन होगा जब स्विच टू या स्विच थ्री या स्विच फोर, इन तीन स्विच में अगर कोई एक स्विच ऑन होगा तब मोटर टू ऑन होगा। और जो मोटर थ्री है वो कब ऑन होगा? वो तब ऑन होगा जब या तो स्विच थ्री ऑन होगा या स्विच फोर ऑन होगा। और मोटर फोर को हो, ऑन होने के लिए स्विच फोर ऑन होना चाहिए। तो अब हम इको स्ट्रक्चर मशीन में एक लैडर डायग्राम बनाएंगे और उसमें ये एग्जाम्पल इंप्लीमेंट करेंगे। तो पहले मैं eco structure machine expert open करूंगा। रीड प्रोटेक्शन को इनएक्टिव रखूंगा और राइट प्रोटेक्शन को भी इनएक्टिव रखूंगा और फिर अप्लाई। उसके बाद कॉन्फ़िगरेशन टैब पे जाके यहाँ पे एक लिस्ट आता है डिफरेंट लॉजिक कंट्रोलर्स की, उसमें से मैं एक सिलेक्ट करूंगा T M two two one C two four R. मैं इस पर क्लिक करूंगा और यहाँ तक ड्रैग करूंगा। Do you want to replace? Yes. उसके बाद प्रोग्रामिंग टैब पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे हम लैडर डायग्राम ड्रॉ कर सकते हैं। उससे पहले मैं यहाँ पे एक ऑप्शन है set unset full screen mode, इस पर क्लिक करूंगा फॉर फुल स्क्रीन मोड और उसके बाद जूम इन करूंगा। तो सबसे पहले मैं नॉर्मली ओपन कंटैक्ट्स इंसर्ट करूंगा और उनको मैं पैरेलली कनेक्ट करूंगा और पैरेलली कनेक्ट करने से हमारा और गेट इम्प्लीमेंट हो गया। और उसके बाद मैं एक कॉइल को इंसर्ट करूंगा और एक कॉइल को एड्रेस दूंगा as I sorry Q zero point zero और सिंबल दूंगा मोटर वन।
यानी कि मोटर वन को ऑन होने के लिए क्या ज़रूरी है, या तो स्विच वन होना चाहिए ऑन, या तो स्विच टू, या स्विच थ्री, या स्विच फोर। तो यहाँ पे हमारा और लॉजिक गेट इंप्लीमेंट हुआ। तो मैं इन कंटैक्ट्स को एड्रेस देता हूँ, पहले वाले को आई ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो और सिंबल स्विच वन, उसके बाद दूसरे वाले का एड्रेस आई ज़ीरो पॉइंट वन और सिंबल स्विच टू, उसके बाद तीसरे वाले को आई ज़ीरो पॉइंट टू और सिंबल स्विच थ्री, उसके बाद चौथे वाले को आई ज़ीरो पॉइंट थ्री और सिंबल स्विच फोर। यस, तो मोटर वन को ऑन होने के लिए इन चारों स्विच में से अगर कोई एक स्विच ऑन होगा तब ही मोटर वन ऑन होगा। और फिर उसके बाद मोटर टू के लिए मैं और एक रंग को इंसर्ट करूंगा यहाँ पर, और यहाँ पर मैं तीन नॉर्मली ओपन कंटैक्ट्स को इंसर्ट करूंगा, स्विच टू, स्विच थ्री और स्विच फोर के लिए। यानी कि जब तीन में से एक स्विच ऑन होगा तब ही हमारा मोटर टू ऑन होगा। तो यहाँ पर मैंने तीन नॉर्मली ओपन कंटैक्ट्स को पैरेलल में कनेक्ट किया और ऐसे ही हमारा और लॉजिक गेट इम्प्लीमेंट हुआ। तो इसको मैं एड्रेस देता हूँ आई ज़ीरो पॉइंट वन जो कि स्विच टू है, और फिर आई ज़ीरो पॉइंट टू जो कि स्विच थ्री है, और फिर उसके बाद आई ज़ीरो पॉइंट थ्री जो स्विच फोर है। तो इन तीन स्विच में अगर कोई एक स्विच ऑन हो गया तो क्या होगा, हमारा मोटर टू ऑन होगा, क्यू ज़ीरो पॉइंट वन और सिंबल देंगे हम मोटर टू। और फिर मोटर थ्री को ऑन करने के लिए स्विच थ्री या स्विच फोर का ऑन होना ज़रूरी है। तो उसके लिए मैं और एक रंग ऐड करूंगा और यहाँ पर मैं दो नॉर्मली ओपन कंटैक्ट्स को पैरेलल में कनेक्ट करूंगा और फिर उसके बाद मैं एक कॉइल को इंसर्ट करूंगा मोटर थ्री के लिए और मैं इन दो को पैरेलल में कनेक्ट करूंगा और ऐसे हमारा और लॉजिक गेट इम्प्लीमेंट हुआ। इनको मैं एड्रेस दूंगा आई ज़ीरो पॉइंट टू और आई ज़ीरो पॉइंट थ्री जो स्विच फोर है। यानी कि स्विच थ्री या स्विच फोर के ऑन होने से क्या होगा, motor four on, motor three on होगा, क्यू ज़ीरो पॉइंट टू और सिंबल दूंगा मोटर थ्री। और फिर उसके बाद मोटर फोर ऑन होगा, किससे? स्विच फोर के ऑन ऑन होने से। तो यहाँ पर मैं एक नॉर्मली ओपन कंटैक्ट इंसर्ट करूँगा और एक कॉइल करूँगा और फिर इसको एड्रेस दूंगा आई ज़ीरो पॉइंट थ्री जो कि स्विच फोर है, और कॉइल को एड्रेस दूंगा क्यू ज़ीरो पॉइंट थ्री और सिंबल दूंगा मोटर फोर। यस, यानी कि जब स्विच वन ऑन होगा मोटर वन ऑन होगा, और जब स्विच टू ऑन होगा मोटर वन और मोटर टू ऑन होंगे, और जब स्विच थ्री ऑन होगा मोटर वन, मोटर टू और मोटर थ्री ऑन होगा, और जब स्विच फोर ऑन होगा सारे motors motor one, motor two, motor three और मोटर फोर भी ऑन होगा। सो हम एग्जिट फुल स्क्रीन मोड करेंगे और कमीशनिंग में जाएंगे और फिर लॉन्च सिमुलेटर करेंगे। और फिर उसके बाद कंट्रोलर को स्टार्ट करेंगे, फिर वापस प्रोग्रामिंग और फुल स्क्रीन मोड। तो पहले मैं जब स्विच वन को ऑन करूंगा तो यहां से करंट पास होके मोटर वन ऑन हो गया, और फिर जब मैं खाली स्विच टू को ऑन करूंगा तो स्विच टू से यहां से करंट पास हो गई और मोटर वन ऑन हो गया, और यहाँ पर भी मोटर टू के साथ जो स्विच टू कनेक्टेड है वहां से भी करंट पास हो गई और हमारा मोटर टू ऑन हो गया। और उसके बाद जब मैं स्विच थ्री को ऑन करूंगा तो जब स्विच थ्री ऑन हो गया मोटर वन भी ऑन हो गया, क्योंकि स्विच थ्री भी मोटर वन के साथ कनेक्टेड है, और फिर मोटर टू भी स्विच थ्री की वजह से ऑन हो गया, और फिर मोटर थ्री भी स्विच थ्री की वजह से ऑन हो गया। और फिर जब मैं स्विच फोर को ऑन करूं तब स्विच फोर की वजह से मोटर वन ऑन होगा, स्विच फोर की वजह से मोटर टू ऑन हो गया, और इस इसी से ही मोटर थ्री भी ऑन हो गया और मोटर फोर भी ऑन हो गया। ये था कि और गेट को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं हम किसी भी सिचुएशन में। Thank you for watching.